हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। और कैसे हैं आप सब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं आप सब के लिए mooli ke paratha की रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो आप लोग वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। और अभी तक जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने घर का फ्रेश mooli लिया है जो कि हमारे खुद के बाड़ी के हैं। और जहाँ पे हम लोग सब्जी लगाते हैं ना उसी को हम लोग बाड़ी कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं पता नहीं है, आप लोग बताना। और यहाँ पे मैं सारे mooli को अभी छील ले रही हूँ अच्छे से। और ये एकदम ताज़ी ताज़ी फ्रेश mooli है, बहुत अच्छे से सारे mooli जो है हो गए हैं। और अभी ना एकदम नया नया है। तो यहाँ पे सारे mooli छिले हुए हो चुके हैं। तभी इन सबको मैं ग्रेटर से ग्रेट कर लेती हूँ। और इसको ना एकदम बारीक बारीक जो एकदम पतला वाला है ना उससे हम ग्रेट करेंगे। उससे क्या होगा ना कि इसमें जितना भी पानी है ना वो एकदम से बाहर आ जाएगा। तो सारे mooli को मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। और मैंने ना एक सफ़ेद कलर का रुमाल लिया है। और आप लोग इसकी जगह पर कोई भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं, बस वो फ्रेश होना चाहिए, मतलब कि सफाई होनी चाहिए उसमें। तो मेरे पास ये था जो कि एकदम नया भी है, हम लोग अभी इसे यूज़ नहीं किए हैं तो मैंने उसे ही ले लिया है। तो यहाँ पर जो है इस कॉटन के कपड़े पर मैं सारे ग्रेट किए हुए mooli को रख देती हूँ। और इसमें जितना भी पानी है ना उसको एकदम से निचोड़ निचोड़ के मैं बाहर निकाल दूँगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसको घुमाते जाएंगे ना तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो अपने आप ही निकल करके बाहर आ जाएगा। और बहुत ढेरों सारा पानी इससे बाहर आते हैं, mooli में होते ही हैं, बहुत ज़्यादा पानी होता है। तो यहाँ पर सारे पानी को मैंने निकाल लिया है, देखिए एकदम निचोड़ करके। तो अभी इसको ना इस प्लेट पर ले लेंगे। और देख सकते हैं कि इसका जितना भी पानी था ना वो सब एकदम निकल गया है। और उसके बाद ना ये एकदम सूखा और एकदम जैसे कि चावल एकदम खिले खिले चावल पकते हैं ना, बिल्कुल उस तरह के हो गए हैं। देखिए एकदम भरभरे टाइप के कितने प्यारे प्यारे लग रहे हैं, देखने से कोई पता भी नहीं चलता है कि ये mooli है। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अभी हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे।
तो जब तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो अभी हम इसमें थोड़ा सा पाँच फड़ंग डाले हैं और पाँच फड़ंग थोड़ा सा चटक गया है तो अभी हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं। इससे ना एक बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। तो अभी इन सबको हम थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद अभी हम इसमें स्वाद मतलब एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है, एक चम्मच मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर लिया है और थोड़ा सा मैंने जीरा पाउडर भी डाला है। तो इन सबको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे चाहे तो आप लोग और भी मसाले डाल सकते हैं, मैं नहीं डाली हूँ। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। और इतने ही मसालों से ना ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो अभी हम सारे mooli जिसको हमने ग्रेट करके रखा है तो उसको इसमें डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करते हुए ना इसको हमें थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है, बहुत अच्छे से मतलब इसे भूनना है। और ये ना एकदम तुरंत ही भुन जाता है क्योंकि एकदम पतला पतला सा काटा हुआ है, बारीक बारीक। तो अभी हम इसको एक प्लेट पर निकाल लेते हैं, ये बिल्कुल भून के रेडी है। तो इधर मैंने आटा पहले से ही लगा के रखा था, तो उसी आटे का मैं लोइयाँ तोड़ लेती हूँ। और जितना बड़ा हम रोटी के लिए लेते हैं ना उससे थोड़ा सा बड़ा ही लेंगे, क्योंकि जब हम किसी चीज़ का paratha बनाते हैं ना तो उसमें स्टफिंग भरते हैं, इसलिए हम लोई थोड़ा सा बड़ा ही लेते हैं। तभी हम सूखे आटे से इसको थोड़ा सा जो है लपेट लेंगे। इसके बाद हम बिल्कुल थोड़ा सा ही बेलेंगे, ज़्यादा नहीं बेलेंगे, और इसको मोटा ही रहने देंगे। और बीच में हम इसके बीच में स्टफिंग डाल देंगे, जो कि हमने mooli का स्टफिंग बना के रखा है उसको। और बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये फटने लगता है। और अगर ये फट भी जाए ना तब भी ये बनते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। हमारे घर में सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद है और हर तरह के पराठे सबको पसंद है, क्योंकि पराठे ना रोज़ रोज़ थोड़ी ना बनते हैं, कभी कभार ही बनते हैं। तो खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। जो हम लोग रोज़ खाते हैं वही खाना जो है अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जो कभी-कभी बनता है वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तभी हम इसको बिल्कुल हल्के हाथों से ही बेलेंगे और इसको चाहे तो आप लोग हाथ से भी कर सकते हैं, क्योंकि आटा एकदम से नरम और मुलायम है। तो मैंने तो बेलन से ही इसको हल्का हल्का करके बेला है। तो देखिए mooli ना थोड़ा थोड़ा बाहर भी आ गई है, लेकिन कोई बात नहीं, <clears throat> तभी ये चलता है। तो अभी हम इसको उलटते पुलटते दोनों तरफ से अच्छे से पका लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए ये पक चुका है। तो अभी जो है इसमें हम तेल डाल देते हैं। और बच्चे ना बाहर बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं और इसलिए आवाज़ जो है उन लोगों का आ जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए पराठे कितने अच्छे से बनके रेडी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी paratha है। इसको आप लोग किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अभी हम सारे पराठे को इसी तरीके से बना करके रेडी कर लेंगे। और देखिए कितने अच्छे से बन रहे हैं। मेरे पास ना वो नॉन स्टिक वाला तवा नहीं है, नहीं तो उसमें तो और भी अच्छा से बनता है। इस तवे पर हम लोग रोटी बनाते हैं, उसी तवे पर मैंने बनाया है। तो यहाँ पर जो है पराठे इतने अच्छे अच्छे बन रहे थे ना कि देख कर ही लग रहा था कि नहीं, सच में अगर आप जो भी बनाओ ना वो अच्छा से बन जाए तो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने सारे पराठे को एक एक करके बना ले रही हूँ और ढेर सारे पराठे भी बनाने वाली हूँ क्योंकि सबका मतलब घर में सबको अच्छा खाने का मन तो करता ही है। तो कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलती हूँ एक नेक्स्ट अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।